नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आनंद और आप देख रहे हैं Navy Pur Academy. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं INDIAN NAVY SSR AA August 2022 batch और INDIAN NAVY MR October 2022 batch के बारे में बात करेंगे। और उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन बताना चाहूँगा, और पसंद ना आए तो आप स्किप कर सकते हो।
दोस्तों, Unacademy लर्निंग ऐप आप सभी के लिए लेकर आ चुका है Indian Airforce X group वाले कैंडिडेट्स के लिए कंप्लीट बैच, जिनका नाम है ब्रह्मोस बैच। और इसमें आपको इंडिया के टॉप मोस्ट फैकल्टी आपको टीच करेंगे, गाइड करेंगे दोस्तों, जिसमें मयंक चतुर्वेदी सर आपको मैथ्स पढ़ाएंगे, दीक्षा मैम इंग्लिश पढ़ाएंगे और फिर से फिजिक्स आपको जितेश सर पढ़ाएंगे। ये बैच 2 फरवरी से स्टार्ट हो चुका है और ये 2 अप्रैल तक ये बैच चलेगा। जल्दी से आप इनरोल कर लीजिए। और साथ ही साथ आपको बता दूं कि रणभूमि 2.0 बैच स्टार्ट हो चुका है, जो कि NDA के लिए है और ये 60 डेज का बैच है। और दोस्तों, ये 2 फरवरी से स्टार्ट हो चुका है और ये 31 मार्च तक ये बैच चलेगा। इसमें भी भाई इंडिया के टॉप मोस्ट फैकल्टी आपको टीच करेंगे, गाइड करेंगे। जल्दी से आप इनरोल कर लीजिए। और आपको बता दूं साथ ही साथ यहाँ पर ढाई हज़ार प्लस स्टूडेंट्स ने एग्जाम क्लियर किया है with the using of Unacademy learning platform. और साथ ही साथ आपको ये भी बता दूं कि NDA की कैटेगरी में आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसमें आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन का बेनिफिट्स क्या है guys, raise a hand feature, फिर से आस्क ए डाउट फीचर और ऑल बेनिफिट्स ऑफ प्लस आपको देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों, आप यहाँ पर, अ, प्लस सब्सक्रिप्शन और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन का प्राइस भी कंपेयर कर सकते हैं और प्राइस कंपेयर कर लीजिए और जल्दी से आप इनरोल कर लीजिए। आपको कोड लगाना है simply A N D ten Anand, sorry A N D ten code लगाना है guys, A N D ten code लगाना है और आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। सो जल्दी से आप इनरोल कर लीजिए।
दोस्तों, आप देख रहे हैं Navy Pur Academy. यहाँ पर देख सकते हो कि न तो यहाँ पर आपको मंथ्स बताया जाएगा कि वैकेंसी कब आ रही है और न ही एक डेट बताया जाएगा। आपको इतना समझा दिया जाएगा यहाँ पर कि आप खुद समझदार हो तो समझ सकते हो कि वैकेंसी कब आ रही है। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, बात करते हैं। देखिए, अभी हम कंपेयर करेंगे कि पिछले साल वैकेंसी कब आई थी। तो पिछले साल वैकेंसी अप्रैल में आ गई थी, अप्रैल 2021 में वैकेंसी आ गई थी। और भाई इस साल का क्या सीन है आप लोग खुद समझिएगा। तो देखिए, आप अप्रैल देखिए एग्जैक्ट जो वैकेंसी आने का टाइम होता है जून में आती है एसएसआर की वैकेंसी, लेकिन अप्रैल में क्यों आई? तो भाई देखिए, जून में न तो दो हज़-, दो हज़ार बीस में कोई वैकेंसी ही नहीं आई, न, न तो जून में वैकेंसी आई और न ही एक नवंबर में वैकेंसी आती है, नवंबर दिसंबर में वैकेंसी आती है। तो ये दोनों वैकेंसी 2020 में आई ही नहीं, इसीलिए भाई डेढ़ साल पर वैकेंसी निकाली गई थी, इसीलिए जून में ना आकर दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस में वैकेंसी अप्रैल में दिया गया, जो कि छब्बीस अप्रैल से अप्लाई होना चालू हुआ था। तो भाई क्या अप्रैल, अब अप्रैल ही चलेगा क्या? तो भाई ऐसा ही है, बिल्कुल अप्रैल ही चल सकता है। लेकिन यहाँ पर देख सकते हो कि अप, अप्लाई डेट अभी देखिए, मैं आपको इतना तो समझा सकता हूँ। अभी आप कोई कहेगा कि फरवरी में वैकेंसी आ रही है, तो भाई फरवरी में बिल्कुल वैकेंसी आने का चांस कम है। ऐसा नहीं कहूँगा कि नहीं आ सकती भाई, हो सकता है ऑनलाइन के मोड में अगर INDIAN NAVY जाती है, ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगी, सबको मौका देगी, तो भाई मैं बेसिकली पाँच पाँच से छः मंथ पहले ही मतलब नोटिफिकेशन निकालना पड़ता है। तो इसलिए मतलब अगर ऑनलाइन के मोड में रहेगी तो नेवी आपको फेब में आपको वैकेंसी दे देगी, और मार्च में वैकेंसी का चांस बहुत कम है भाई। अप्रैल में बहुत, मतलब अप्रैल में भी चांस है, लेकिन यहाँ पर देख सकते हो कि दस परसेंट चांस, दस परसेंट से बीस परसेंट चांस मान सकते हो कि अप्रैल में वैकेंसी आ जाएगी। लेकिन मई में तो वैकेंसी, मई जून में वैकेंसी आती है INDIAN NAVY की S S R double A की एंट्री, तो वो तो फिक्स है कि S S R double A की एंट्री आपको मई जून में आ जाती है। ये तो पुराना तरीका है, जब हम लोग मतलब शुरुआती दौर से INDIAN NAVY की तैयारी कर रहे थे तो ये सीन था, जून जुलाई में वैकेंसी आती थी। लेकिन अब तो मतलब दो, यहाँ पर तीन अटेम्प्ट ही नहीं आया INDIAN NAVY की तरफ से, क्योंकि कोरोना काल में डेढ़ साल तक वैकेंसी ही नहीं आई। उसके बाद अप्रैल में आई, जो वैकेंसी आती थी जून में वो अप्रैल में आ गई। तो अगली बार क्या अप्रैल में ही आएगी भाई? इस बार अप्रैल, अप्रैल में कोई ज़रूरी नहीं है गाइस, हो सकता है फेब में भी आ सकती है, क्योंकि अभी जो भी है उल्टा पलटा चल रहा है, फेब में आ सकती है तो ऑनलाइन एग्जाम होगा, और फेब में अगर नहीं आती तो फिर ऑफलाइन एग्जाम होगा। क्या मसला है आप लोग खुद समझ सकते हो। और बात करते हैं, कुछ लोग कहेंगे कि बीटेक एंट्री आ गई, एसएससी एंट्री आ गई, आ सकता है यार भाई, आ सकता है, लेकिन चांस बहुत कम है। आप लोग खुद देखिए, पिछली साल भी मतलब ऐसा ही हुआ था, बट अप्रैल में वैकेंसी आई थी। तो अप्रैल में, फरवरी में चांस कम है, आप इतना समझ लीजिए। मार्च में भी चांस कम है, अप्रैल में भी चांस कम है, मई जून में वैकेंसी आने के चांस है। और भगवान करे कि वैकेंसी पहले आ जाए और ऑनलाइन मोड में एग्जाम हो, ताकि सभी स्टूडेंट्स के लिए अच्छा रहे। हम यही होप करते हैं ताकि सभी लोग परीक्षा दें, और कम से कम देखिए सभी लोग तो एग्ज़ाम तो दे पाएंगे ना। अगर एग्ज़ाम ना दिया जाए और आपकी एलिजिबिलिटी बिना एग्ज़ाम को ही मान लिया जाए कि आप इसके लिए सक्षम नहीं है, तो ये गलत है। कम से कम सभी बच्चों को एग्ज़ाम देने का मौका मिलेगा तो ये बहुत ही अच्छा है। और बात करते हैं नेवी कोर्ट केस का, तो भाई मैं पहले ही बताया था कि कोर्ट केस चल रहा है, हर कोई कर रहा है, अच्छा बात है लड़के के लिए, मतलब हम लोग के लिए इतना किया जा रहा है। बट हम पहले ही बता सक बताया था कि कोर्ट केस का मतलब कोई है नहीं है भाई, ये डिफेंस है और डिफेंस किसी की भी नहीं सुनती है। तो आप लोग इतना ध्यान में रख सकते हो कि बाकी टीचर्स लोग कोई भी कुछ कर रहा है तो अच्छी बात है, प्रयास कर रहे हैं, कुछ फेम के लिए हो सकता है या फिर बच्चों के भविष्य के लिए हो सकता है। सपोर्ट करना चाहिए हर एक टीचर को, मैं सपोर्ट करता हूँ। दो खेमे में टीचर अभी देख रहे हो कि दो खेमे में बट गया है, पहला खेमा दूसरा खेमा, बट भाई मैं दोनों खेमे में हूँ, इसलिए क्योंकि ये भी बच्चों के लिए है, ये भी बच्चे के लिए भी, तो भाई वही है, आप लोग समझ सकते हो। इतना तो समझ गए कि वैकेंसी का क्या सीन है। अप्रैल में वैकेंसी आ सकती है क्या भैया? तो बिल्कुल आएगी, आएगी तो मतलब वही है कि छब्बीस या पच्चीस से अप्लाई होना चालू होगा और मार्च में पाँच से छः तारीख तक अप्लाई होगा और फिर ये वैकेंसी ऑफलाइन चली जाएगी। तो ये सीन है, ऑफलाइन हो जाएगा। और बात करते हैं परसेंटेज क्राइटेरिया। देखिए एक चीज़ यहाँ पर सुधार कर सकती है INDIAN NAVY, यहाँ पर दस हज़ार जो शॉर्ट लिस्टिंग तरीका है, दस हज़ार बच्चों को बुलाया जाता है INDIAN NAVY में, तो इसकी जगह पे कुछ शायद एक्स्ट्रा कर दे, कंपटीशन बढ़ा देगा। परसेंटेज जो भी मान लो 95 परसेंट पे एडमिट कार्ड आ रहा है तो वो हो सकता है 89 पर आ सकता है एडमिट कार्ड, लेकिन कहने का मतलब परसेंटेज थोड़ा सा घटेगा अगर बच्चों को ज़्यादा शॉर्ट लिस्ट करेंगे तो। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि यहाँ पर सामने निकल कर आ रही है और बाकी जो कुछ भी अपडेट होता है तो मैं बताता रहता हूँ। और चैनल पर एक बार आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों बेल आइकन को जल्दी से प्रेस कर लीजिए। और भाई एक चीज़ और कहूँगा कि अपने जितने भी दोस्त हैं आपके डिफेंस के प्रिपरेशन करते हैं उनको बताइए, इस चैनल के बारे में अवेयर कीजिए। और बाकी और दोस्तों बात करते हैं एमआर वालों कैंडिडेट के लिए, आप लोग नाराज़ मत होइए, आप पर भी चर्चा करेंगे। एमआर वालों की बात करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हो कि जुलाई में पिछली बार वैकेंसी आई थी और 19 जुलाई से फॉर्म भरना चालू हुआ था और 23 जुलाई तक फॉर्म भरा गया था। तो दोस्तों यहाँ पर ये चीज़ें समझनी है कि देखो एमआर का जो बैचेस हमेशा जुलाई में आता था, जैसे मतलब 2019 के बाद जब से ऑनलाइन होना चालू हुआ था यही शेड्यूल था, जुलाई में बैचेस आते थे नेवी एमआर के लिए और जून में आते थे एसएसआर डबल ए के लिए। तो एमआर वाला तो सेम था बट ये थोड़ा बहुत पहले कर लिया गया था, इसको अप्रैल में वैकेंसी दे दी गई थी 2021 में। और क्योंकि ये डेढ़ साल से वैकेंसी ही नहीं आया था, इस कारण से थोड़ा बहुत इसको पहले किया गया था ताकि मतलब जो भी सेलर्स मतलब रिटायरमेंट हो रहे थे तो उसको पूरा किया जा सके। तो बाकी हो सकता है कि एक दो महीने डिले हो, बाकी अब से मतलब अपने टाइम से शुरू होना चालू हो जाएगा, जून से भी कर सकते हैं। मतलब आप लोग ये समझ लीजिए कि आप लोग सिर्फ नेवी के डिपेंडेंट मत रहिए, जिसके 95 परसेंट से ऊपर है भाई तो वो आप लोग डिपेंड रहिए, कोई बात नहीं, अच्छी बात है। आप लोग INDIAN NAVY में जाने के लिए सोच रहे हैं, जाइए, क्योंकि आपके परसेंटेज हाई है, क्योंकि आपको ही वो लेना चाहते हैं। और जितने भी भाई बंधु के मतलब एटी 85 परसेंट से कम है, मेरी एक रिक्वेस्ट है, आप लोग मतलब नेवी का सपना मतलब छोड़ मत दीजिए, लेकिन हाँ कुछ और चीज़ की भी तैयारी कीजिए। जैसे इंडियन कोस्ट गार्ड की आप तैयारी कर सकते हैं, आईसीजी की तैयारी कर सकते हैं, इंडियन एयरफोर्स की तैयारी कर सकते हैं, फिर से आप बाकी जो कुछ भी है पैरामिलिट्री, फिर से एसएससी जीडी वगैरह, ये सब की तैयारी कर सकते हैं। बाकी आप रेलवे वगैरह कुछ भी तैयारी कीजिए, बस सिर्फ जिनका परसेंटेज कम है, मतलब 89 परसेंट है, 88 परसेंट है, 87 परसेंट है, तो आप एक काम करो, नेवी के नेवी के भरोसे मत रहो। जब कुछ भी अपडेट आएगा, हो सकता है कि 60 परसेंट वालों का भी एडमिट कार्ड आए, हो सकता है 45 परसेंट वालों का भी एडमिट कार्ड आए, जब एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा। तो जब भी ऑनलाइन होगा तभी ये सब सब संभव है। सो आप लोग ज़्यादातर चांस है ऑनलाइन ना होने का, क्योंकि भाई अगर ऑनलाइन होता तो फैब में वैकेंसी एकदम बिल्कुल आ जाती, अर्ली फैब में आ जाती, क्योंकि यहाँ पर देख रहे हो कि इंडियन कोस्ट गार्ड का वैकेंसी जनवरी में ही आ गई है। और बाकी यही सब सीन है, आप लोग देख सकते हो। और सो इंडियन कोस्ट गार्ड की तैयारी जो भी कर रहे हैं, आप सभी के लिए एक नसीहत है, टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए। यहाँ पर मैंने पीडीएफ दे दिया हूँ, बुक पूरी बुक का पीडीएफ यहाँ पर दे दिया हूँ, और बाकी प्रॉपर तरीके से नोट्स वगैरह भेज रहा हूँ, सो हैंड रिटन नोट्स भी भेज रहा हूँ, तो आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो। बस कुछ नहीं चाहता हूँ, बाकी इस वीडियो को लास्ट तक देखे हैं तो एक लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you. जय हिंद, जय भारत।